गाइस वल्कम करते हैं आप लोगं का फिर से एक अर वीडियो में और अब जब थोड़ी देर पहले एक वीडियो देख रहा था उमर कोखर की आज basically उमर नहीं हा रहा है या उमर का कबूतर नहीं हा रहा है आज शोक की हार हुई है और शोक करवाने वाले की हार हुई है और बहुत अजीव लगा मुझे यार कि जो बंदा खुद वहां पे नहीं था और उस बंदे ने कसम खा ली और जो वहां मौझूद था उसने कसम न जो वहां पर मौजूद नहीं था और जो वहां से काफी दूर रहता है उसने कसम खाली जबकि उसका कसम खाना बनता ही नहीं था और मैं देख रहा था उमर की चत पर काफी सारे दोस्त कठेक हुए है और वहां पर मुझे काफी गुस्सा आया इस वीडियो को देखे और एक अकेला खोकर जो है वो मनला पची साल का लड़का लड़ रहा है तुम लोगों के साथ बुड़ों बुड़े लोगों के साल अपर बाजी तो तुने जीत ली उससे लेकिन उससे भी तो बाजी होगी तुने कभी उससे कैसे जीतेगा तो बहुत बुरा लगा मुझे आध यार इस तरह से थोड़ी ये शोग नहीं शोग का बिसिकली क्या बोलू मैं शब्द नहीं है मेरे पास और उमर के लिए मुझे काफी फील हो रहा है यार अकेला जो है आपका शोग करवा रहा है और आप उसी को गलत तरीके से जो है उसको साबित कर रहे हैं गलत तरीके से गलत साबित कर रहे हो गब भी गलत तरीके से छोटा बच्छोटे लड़के होते तो चलो मान लेता यार 25-30 साल के लड़के हैं तो आपस में उनका चलो ठीक है चायज है लेकिन तुम्हारी उम्रे तो देखो सदरा यार कितनी कितनी उमर के तुम शरम आनी चाहिए तुम लोग तुम लोग थावित कर दिया तुम लोग परफेक्ट चेडी मार हो और चेडी मार काम ही होता है एक शोकीन जो आपका शोक कबुतर को कटवा दिया यां काट दिया सच तो क्या सच क्या है वो सब को पता है चलिए कोई नहीं एक इन्होंने मतलब कह सकते हैं प्रोपोगेंडा मनाया और इसको डॉमिनेट करने की कोशिश की उमर को और कापी जाधा इसको फील हो रहा है उमर को इस टाइम पे यार जैसे की अब का सव्च खाना गीएर का आगे मामां खिस मुज़ी कப का सम खाना बनता था क्या उसकी घरिय चायज है जो मुनसव ताइम पर च्छत पर मौजू था कि वह अगर कह रहा है कि वह गो इस यह कौन होता है क्या सुखने वाला मैं इस्ने मुनसव देजा होता है व वो भी जूटी कसम खा के मतलब यार किस तरह से मैं बोलूँ यार कैसे कैसे लोग है इस तुनिया में भरे पड़े हुए एक शोकीन जो तुम लोग का शो करवा रहा था और तुम लोग सारे उसी के पीछे पड़े हुए हाथ दो के और ये मैं पहले नहीं बोल रहा था अब म बढ़ा है तारिक किस तरह से उसके घर पर आगे उससे बात कर रहा है शर्म आनी चीए यार तम लोगो किसी घर पर आयो नागी बाहर कहीं पैठे हुए हो तुम लोग सुनोंगे यार शर्म आनी चीए बहुत बुरा लगा मुझे मतलब यह नहीं कि खोकर हार गया या को कर अगर वो हारा है तो मेरी नजरू में तो जीता है और जितने भी सब्सक्राइबर्स व्यूर्स हैं उनकी सब नजरू में वह जीत चुका है हम लोग उसके साथ कड़े हैं उसके साथ सपोर्ट में हैं लेकिन यह तो बड़ी ज्यत्ती हुई यार आप लोग ने मतलब शरीफ ब बड़ वोला है बेशक लेकिन तुम लोग ने उस बंदे को इस तरह से साइड लाइन कर दिया यार कि जैसे वो कोई एक्जिस्टी नहीं करता है पैसों की बात भी नहीं है यहां पर है बात है सिर्फ शौक की और सच की अज बेसिकली कबुतर भाजी हारी आज शौक हार गया और शौक करवाने वाला शौकीन जो है वो भी हार गया औरivamente मुझे भिलकुल भी मतलब यह नहीं लग़ा है कबुतर भाजी हो रही है किसी भी एंगल से एक आदमी को आप मनलब इस तरह से पीछे पड़ जाते हैं इस तरह से गलत साबित कर देते हैं कि वो ही नहीं पहीं एक्सिस्ट भी नहीं करता है इस तरह से कि उत्रवाजिया नहीं होती है, आज आप लोगोने बिल्कुल एक्जेक्टली जो चिडी मार होते है ना वैसा यहां पे पेश किया है अपना जो भी प्रेजेंटेशन दी है इस वीडियो में मैंने जो देखा, मेरे एक दोस्त हैं, डॉक्टर हैं, वो मैंने का ना किसी भी एंगल से मुझे शुकीन नजर नहीं आए, चिडी मार है यार सब दुनिया करती है, ठीक है लेकिन ऐसा थोड़ी है कि एक ही बंदे के पिछे हाथ दोके पड़े रहो और उसका शोग जो आप खराब करो, मतलब हरानी हो रही है यार इतना नीचे गिर के तुम सब्सक्राइब करते हैं, अब लोग ने, अट लिस्ट सोच लेते पहले किसम खाने से पहले हो जिसको खानी चाहिए थी वो मुझूद है या नहीं है, उसकी कोई मतलब भी नहीं बनता है, फिर मुनसफ बेजा क्यों? सवाल तो यही पैदा होता है, अगर कबुतर को काटना नहीं था, फाइनली नहीं पहले से ही डिसाइड कर रखा था, कि कोब उतर काटना ही था, तो फिर मुनसफ बेजा क्यों, वो भी दो-दो, दोनों मुनसफ के फैसले होने चाहिए थे वहाँ पे, न्यूटरल मुनसफ बेजना चाहिए था, एक तारीका बेटा बेजा हुआ ह उनकी शकलें देखके मुझे असल दग रहा है कि क्या बोलू मैं यार, मन दुखी होरा आज मेरा, कि इन लोग ने बेसिकली को जो है, इतना वो करती है, डिग्रेड करती है आज, काइंड अफ दिग्रेडेशन ही है, बिसिकली है, लेकिन मैं कोकर से यही कहूँगा, भाई, कि हारना नहीं है, दिल से, मन से, डट के मुकाबला करना है, और जो भी चैलेंजज़ आए हैं, अब मैं आपको कहता हूँ, आपको कहता हूँ, अब दिल खोल के अशेप्ट करो, हारना जीतना एक खेल का हिस्सा है, लेकिन अब जो चैलेंज़ है, जो भी हैं, जसने भी सब्सक्राइब एक मुझे बड़ा अचीव लगा रहा है इतना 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 इंचे किर सकते हैं इतनी छोटी सोच के लोग है यह एक छोटे से लड़के को 25 त्थी साल का लड़का है तुम्हारा शोक करवा रहा है उसके वेससे तुम्हारा शोग हुआ और इस तरह से उसके छट पे बहेव कर रहे हैं जासे ये चिडिया घर में आया होते हैं यही से पदा चलता है कि कि मैन इस ओन बाला कंपनी ही कीप्स उसकी संगत जो होती है इंसान की वही से उसकी पहसान होती है और बड़ा अजीम लगा मुझे हाज मतलब जिस तरह से ये बहेव कर रहे हैं उसकी छट पे शोर डाला हुआ भी मतलब का और किसी के घर में आया हो तुम लोग यार वे डेरेदारी नहीं है उसका घर है वो और यह तारिक जो है किस तरह से बहेव कर रहा है तोसके साथ चलिए अब थाज़ा शीजा एंपर ठाग अब फैसला उस ताद्यम ने देदिया है तो उस ताद्यूं का फैसला उस खोकर को माना ही पड़ेगा लेकिन मुझे आजीब 2 चीज़े लगी एक जिस तरह से नहीं होता है इस तरह से नहीं होता है किसी के घर में जाके और दूसरा जो इनुने जूटी कसम खा ली जिसको कसम खानी से ही ती उसने कसम नहीं खाई आप बताएगा ज़रा आप लोग ने भी वीडियो देख ली होगी और आप लोग मेरी भी वीडियो देख उनके लिए है और उमर तुने टेंशन ही लेनी भाई हम लोग तेरी सिपोर्ट में हैं जहां तक होगा हम आपके साथ खड़े हैं देखिए पास तो नहीं हूँ लेकिन मैं यहां से आप लोग के लिए मैस विशिस बेज रहा हूं और उपर वाले से दुगा करता हूं आपको म करिए अभी टाइम है अपकी एज काफी है और काफी सीखेंगे आप ऐसे तो चले इतनी जल्दी परोसा भी मत करिए वीडियो पसंद आएगी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करिएगा चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्स्क्राब करिएगा में ते नेक्स वीडियों कर दो कर दो